हैलो दोस्तो आज मैं आप लोग के लिए लेकर रहा हूँ फिट जी टैलेंट रिवाड एक्जामनेशन 2022 का दोस्तो ओरिजिनल पेपर जो दोस्तो हमारे एक्जाम हुआ था है FTE 2022 वो हुआ था दोस्तो 25 दिसंबर 2022 को एंड मैं आज उसका ओरिजिनल कोशन पेपर लेकर आया हूँ जो की दोस्तो सेम पेपर आप लोग से पूछा गया था एंड वाई ओरिजिनल पेपर यह है एंड दोस्तो आप लोग लेख सकते हैं अगर बात करें क्लास का तो फॉर टू है एंड जो यह पेपर है दोस्तो मैं इसका फॉल क्रेडिट देता हूँ एक हमारे सब्सक्राइबर है मैंक सिखर मैं उनको ही क्रेडिट देता हूँ दोस्तो क्योंकि उन्हों नहीं यह पेडिए मुझे सेयर किया है एंड अभी बात कर लेते हैं हम लोग इस कोशन पे कंपर का डिजाइनिंग के बारे में देख सकते हैं total 4 section में डिभाइट किये गए है section 1 section 2 का बात करें दूस्तो तो same subjects physics chemistry mathematics and biology अगर दोस्तो section 3 का बात करें तो pure science यानि की physics chemistry and biology है और fourth section का बात करें दोस्तो यहाँ कियान ही क्यारफुल होना होगा कियोंकि इन ही दो सेक्षन में निगेटि मार्किंग नहीं है टोटल नंबर अफ कोश्टन का बात करें दोस्तों तो टोटल नंबर अफ कोश्टन 116 है यहां पर एक इस्ट्रक्ष्टन फॉर कोश्टन नमबर 108 to 116 इन सभी question में दोस्तों आप लोग को option देखने को नहीं मिलेगा यानि कि question को इस तरह designing किया गया है आपर दोस्तों जिसका answer 0 से लेकर 9 तक कोई भी single digit हो सकता है अगर बात करें जैसे कि example के तौर पे आपका answer 6 आ रहा है तो दोस्तों आप लोग को OMR पर कुछ इस परकार का pattern देखने को मिलेगा और मालीजे suppose करें कि आपका answer 6 आ रहा है तो 6 को bubble out कर देना होता है simple है and I hope कि जो यह instruction है दोस्तों आप लोग सही से deliver आप लोग को हुआ होगा यहार यहां से हमारा first section start है जिसका recommended timing 55 minutes रखा गया है part A का बात करें दोस्तों तो physics है total 12 multiple choice question physics part A से तो आप लोग के screen पर दोस्तों number one two three four and five और दोस्तों जीन बच्चों ने यह 25th December को FTR exam दिया था class 9th में and उनको अगर अभी तक answer की नहीं मिला है official answer की तो मैं इसी वीडियो के last में इसका दोस्तों official answer की दूंगा and paper one year already upload हो चुका है तो अगर आप लोग ने अभी तक नहीं देखें तो इस वीडियो के description में जाकर देख सकते हैं महाँ पर मैं link दे चुका हूं and next page पर दोस्तों question number six seven eight nine ten and eleven and twelve वैसे बचे दोस्तों जो की 2023 का FDR देंगे यानि के एक साल वाद तो आप लोग दोस्तों इस original paper को original question paper को refer कर सकते हो for your test and देख सकते हैं same hardness level होगा उस time b and same difficulty level and same pattern भी रहाएगा दोस्तों part b का बात करें दोस्तों तो chemistry है total 12 multiple choice question chemistry है तो आप लूख screen पर दोस्तों question number 13 14 15 16 17 18 and next page पर दोस्तों question number 20 21 22 23 and 24 तो यहार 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 पर आप लोग का part b chemistry भी complete होता है अब आता है part c mathematics का यहां भी दोस्तों आप लोग देख सकते हैं total 12 multiple choice question part c mathematics है तो आप लोग की screen पर question number 25 26 27 and here are 28 29 30 31 32 33 34 35 36 next page पर दोस्तों देख सकते हैं part d start है जो कि यह biology है यहां भी total 12 multiple choice questions biology से तो आप लोग के screen पर दोस्तों कोश्मर 37 38 39 40 41 and 42 और लास्ट वन 43 next page पर दोस्तों 44 45 46 47 and 48 तो यहां पर दोस्तों आप लोग का part d biology से total 12 multiple choice questions complete होते हैं अब बात आता है second section का जिसका recommended timing दोस्तों 45 minutes रखा गया है and part a का बात करें तो यहां पर physics है total 4 multiple choice questions physics है जो कि आप लोग के screen पर है कोश्मर 45, 49, 50, 51 and 52 part b का बात करें दोस्तों तो यहां पर chemistry है और यहां भी total 4 multiple choice questions chemistry से तो आप लोग के screen पर question 53, 54, 55 and 56 यार मैं हर एक page पर हर एक question पर आप लोग को sufficient timing पर भाइट कर रहा हूं so that आप लोग इसका screen shot ले सके and अगर आप लोग future में FDR e कभी भी दोगे तो इसको refer कर सकते हो तो आप लोग अपना इसका screen shot लेकर इसको घर पर बनाने का प्रयास भी कर सकते हो and part c दोस्तों mathematics है total 4 multiple choice questions mathematics है तो question 57, 58, 59 and 60 part d में दोस्तों आप लोग रह सकता है biology and यहाँ पर total 8 multiple choice questions तो आप लोग के screen पर दोस्तों customer 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68 यहाँ से दोस्तों हमारा third section जिसका recommended timing 40 minutes रखा गया है वो start है and आप लोग को दोस्तों third section में बहुत ही careful होना होगा क्योंकि यह negative marking भी है and आप लोग देख सकते है total 8 multiple choice questions पूछे गया है part a physics से तो आप लोग के screen पर question number 69, 70, 21, 72, 73, 24, 25 and 26 तो यहार यहां पर physics part यह complete होता है अब बात आता है part b जो की है chemistry and यहां भी total 8 multiple choice questions question number 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84 यहां पर दोस्तों part b chemistry भी complete होता है अब बात आता है part c जो की है biology and यहां पर total 8 multiple choice questions 85, 86, 87, 88, 89 and 90, 91 and 92 तो fourth section में दोस्तों यहां पर जो आप लोग का recommended timing है 40 minutes रखा गया है and part a का बात करें तो यहां पर है physics total 5 multiple choice questions physics है तो आप लोग की स्क्रीन पर question 1 93, 94, 95, 96 and 97 total 5 question physics party है इसके बाद part b में दोस्तों chemistry and यहां भी total 5 multiple choice questions तो आप लोग की स्क्रीन पर question 98, 99, 100, 101 and 102 part c में दोस्तों mathematics है and यहां भी total 5 multiple choice questions 103, 104, 105, 106 and last one 107 तो यहार अभी तक के जितने भी question थे आप लोग की स्क्रीन पर उसमें option दिये जा रहे थे लेकिन अब जो answer की आएगा दोस्तों answer की नहीं मलब question जो आएगा उसमें आप लोग को option नहीं मिलेगा and जो उसका instruction है दोस्तों मैं इस video के पहले ही दे चुका हूँ कि आप लोग के हापर option देखने को नहीं मिलेगा and question को इस परकार से बनाया जाएगा कि जो इसका answer होगा दोस्तों 0 से लेकर 9 तक कोई भी digit हो सकता है ध्यान देने वाला बात है दोस्तों कि 0 भी हो सकता है 9 भी हो सकता है और उसके बीच वाला जितना भी digit है वो तो हो गई आप लोग पार्ट D में दोस्तों देख सकते हैं physics है total 3 numerical based question 108, 109 and 110 पार्ट E में है दोस्तों chemistry and यहाँ भी total 3 numerical based question 111, 112 and 113 and last part दोस्तों जो कि है part 8 यहाँ पर total 3 numerical based question question 114, 115 and 116 तो यहाँ यहाँ पर आप लोग का जो question paper था वो complete होता है original question paper fit g talent reward examination 2022 for class 9th वैसे बचे जो की बहुत जल जाएंगे class 10th में paper 2 दोस्तों आप लोग का यह राज simple paper and सबसे पहले तो आप लोग के screen पर 1 से लेकर 68 तक के answer की and इसके बाद दोस्तों 69 से लेकर 116 तक के answer की अगर मैं दोस्तों चाहूं एक page में show करना तो देख सकते हैं यहाँ पर 1 से लेकर दोस्तों 116 तक का answer की आप लोग के screen पर इसका भी आप लोग screenshot ले सकते हैं and तो यार यहाँ पर हमारा finally जो question paper था original question paper 4 class 9th वैसे बच्चे जो की class 10th में जाएंगे बहुत जल्ड आप लोग का paper 2 दोस्तों complete होता है and again दोस्तों जो यह हमारा exam होते हैं FDR वो 25th December 2022 को हुआ था paper 1 दोस्तों already upload हो चुका है अगर आप लोग नहीं देखें तो आप लोग इस वीडियो के description जाकर चेक कर सकते हैं मैं वहाँ पर link दे चुका हूँ and यार मिलते हैं next video में next video जो होगा दोस्तों for class 10th वालों के लिए होगा जो की class 11th में जाएंगे उनका भी paper 1 and paper 2 दोनों वीडियो आएगा and इसका जो दोस्तों इस वीडियो का full credit जो जाता है बयंक सेखर मेरा जो की subscriber है दोस्तों उसी ने यहाँ पर PDF मुझको share किया था and यार उसको तह दिल से सुक्रिया thanks for watching this video मिलते हैं next video में तब तक वैब and take care again thanks for watching this video कर दो